नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में अपन स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा के प्रथम प्रश्न पत्र का पूरा विश्लेषण करने वाले हैं। पूरा विश्लेषण यानी कि पूरा जो सिलेबस है उसको समझने वाले हैं, साथ ही साथ इसके साथ में स्ट्रेटेजी समझने वाले हैं, किस स्ट्रेटेजी से आगे बढ़ना है और कहां से किस तरीके से पढ़ना है, किस तरीके से स्मार्ट स्टडी की जाए जो निश्चित तौर पे आपको सिलेक्शन तक लेकर जाए। तो मैं आपका समय ज्यादा नहीं लूंगा यहाँ पे, क्योंकि बीच में बहुत सारी बातें हैं। और ये बात जरूर है कि सिलेबस अच्छे से एनालिसिस करना किसी ने सीख लिया और व्यवस्थित तरीके से पढ़ना सीख लिया तो निश्चित रूप से आधी जंग यहीं पे जीत ली है। यदि मान लीजिए आपको किसी लकड़ी को काटना है और बहुत स्पीड से काटना है, तो सबसे पहले जो काम करें वो है अपनी कुल्हाड़ी को बेहतरीन धार देना। जब आपने धार बेहतरीन दे दी तो उसके बाद में फिर आपको वो है काटने में समय नहीं लगेगा। तो चलिए आपको मैं आज लेके जाता हूं। और ये सिलेबस क्योंकि काफी सारे विद्यार्थी डिमांड कर रहे थे कि सर सिलेबस बताइए हिंदी में, क्योंकि साइट से डाउनलोड करते हो तो इंग्लिश में आता है, तो उसे बहुत सारे विद्यार्थी मेरे जैसे जो हिंदी मीडियम से पढ़े हुए हैं, ज्यादातर अपने यहाँ तो हिंदी मीडियम से पढ़े हुए ही हैं, उनको समझ में नहीं आता है। तो मैं थोड़ा सा उसको जो है आपको हिंदी में बताने वाला हूँ। थोड़ा सा आज का जो सेशन रहने वाला है उसकी हाईलाइट बता दूं आपको कि आप देखोगे सर ये तो इंग्लिश में ही है, आप तो कह रहे हो हिंदी में थंबनेल में लिखा है। अरे सब्र करो भैया, हिंदी में आपको दिखे मिलेगा बिल्कुल बहुत अच्छी तरीके से, हिंदी में ही आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, सिलेबस ये देख लीजिए हिंदी में ही है, मैंने इसको हिंदी में कर रखा है बहुत अच्छी तरीके से। और अच्छा कुछ जैसे कुछ मिसिंग है तो फिर मैं इसको बता दूंगा आपको वापस, है ना। मेंटल एबिलिटी वगैरह ये आ गया, मानसिक अभियोग्यता, सारा ही सारा अपन एनालिसिस इसका करने वाले हैं। ठीक है, चलिए। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बाद में बता दूंगा कि कौन से विषय से कौन से, यानी कि कितने मार्क्स पूछे जाते हैं, कौन से विषय से कितने पूछे जाते हैं, ये भी बहुत जरूरी है अपने, तो वो भी अपन इसको ध्यान में रखते हुए चलेंगे ताकि आप लोगों के लिए आसान हो जाए कि कहां पे आपको ज्यादा जोर देना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अपन इसकी पहली स्लाइड से। सबसे पहले चीज आपको ये समझनी है कि परीक्षा स्कीम क्या है। परीक्षा स्कीम यानी कितने प्रश्न आने हैं, कितने मार्क्स के होने हैं, और प्रश्न जो प्रथम प्रश्न पत्र है उसकी बहुत बड़ी भूमिका रहती है, क्योंकि सब्जेक्ट में तो सारे के सारे सूरमा आते हैं SCHOOL LECTURER देने, लेकिन सब्जेक्ट के अंदर इतने सारे तरह तरह के सब्जेक्ट होते हैं, तो वहां पे जो जीके वाला चीज है वो बहुत मायने रखता है। तो यहाँ पे जो आपकी स्कीम है, ये पेपर जो है आपका डेढ़ सौ मार्क्स का होना है। ठीक है, एक सौ पचास मार्क्स का पेपर होता है और इसके अंदर प्रश्नों की संख्या होती है पिचहत्तर। पिचहत्तर प्रश्न पूछे जाते हैं अलग अलग सब्जेक्ट के और डेढ़ सौ नंबर के होते हैं, जिसमें आपको डेढ़ घंटा दिया जाता है इनको करने के लिए। तो ये सामान्य सी बात है। और इसमें कौन कौन सी चीजें पूछी जाती है ये अभी अपन इस पे चर्चा करते हैं। सबसे पहले अपन लेते हैं जो सबसे बड़ा पार्ट है और सबसे ज्यादा प्रश्न यहां से पूछे जाते हैं इतिहास के अंदर।
पहले इसमें इंडियन हिस्ट्री पे ज्यादा वेटेज था, लेकिन अब यानी कि नया सिलेबस, नया सिलेबस यानी कि पिछली भर्ती में जो पूछा गया है वो नया सिलेबस। अच्छा, इसके बाद में इसमें बदलाव होने के चांसेस बहुत कम है। क्यों कम है? क्योंकि अभी अभी हाल ही में बदला है सिलेबस को और बार बार इतना नहीं बदलेंगे। मान लीजिए कि कोई रेयर चांसेस है और मान लीजिए फिर भी के बदलाव के चांसेस बने तो भी क्या दो से तीन परसेंट, पांच परसेंट, बस इससे ज्यादा नहीं है। ज्यादा टॉपिक जो है आपके जुड़ने नहीं है, हो सकता है कुछ हटा दे, ये हो सकता है। तो 99% यही सिलेबस है और ये लेटेस्ट सिलेबस ही है, इसी को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना है। सबसे बड़ा पार्ट आता है आपके इंडियन हिस्ट्री और अपने राजस्थान हिस्ट्री और कला संस्कृति का, ठीक है। इंडियन हिस्ट्री में आपके पहले मौर्य भी था इसमें, अब मौर्य को हटा दिया है, अब गुप्त काल है आपके इसके अंदर सीधा ही। और गुप्त काल में भी पूरा गुप्त काल नहीं है, गुप्त काल में आपको साहित्य, कला और स्थापत्य का विकास पढ़ना है। यानी पूरा गुप्त लेके मत बैठ जाना कि पूरा गुप्त काल है जो, क्योंकि 1stgrade के सिलेबस की एक बहुत अच्छी चीज है, जो चीज पूछेंगे वो चीज दी जाती है। अब गुप्त यदि पूरे पढ़ने जाओ तो आप तो फिर तो चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, सारे कुमार गुप्त लेके बैठ जाओ, मतलब नहीं है। यहाँ पे जो दे रखा है वही पढ़ना है, ठीक है। मुगल काल के अंदर भी पूरा मुगल काल नहीं है, साहित्य, कला और स्थापत्य कला, ये ये चीजें ही पर्टिकुलर पढ़नी होती है, ठीक है। इसके अलावा अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम ये पढ़ना है। अच्छा, राष्ट्रीय आंदोलन के प्रमुख नेता, अभी जैसे अपना जो फ्री बैच चल भी रहा है तो उसमें मैंने ये सारी चीजें करवा रखी है, इतना ये सारा का सारा मैंने करवा रखा है, अभी मैं बताऊंगा, उसकी जानकारी भी दूंगा। और पूरा ही फ्री बैच है, एक नंबर क्लास से लगाकर जितनी भी क्लासेस होगी सारी, कहीं कोई फीस नहीं है, कहीं कोई हिडन ऐसा नहीं है कि आप लोगों को बीच में मना कर दिया जाए, वो भी नहीं है। ये सारी चीजें मैंने पढ़ाई है, तब विद्यार्थियों ने कहा था कि सर ये प्रमुख नेता वाला कौन सा है, तो ये प्रमुख नेता है देखो राष्ट्रीय आंदोलन के, इसमें वी डी सावरकर, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्र पाल, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, सुखदेव, रास बिहारी बोस और सुभाष चंद्र बोस। अब जो पढ़ रहे हैं ना रेगुलर, उनको सबको पता है कि ये सारी चीजें कितनी बेहतर तरीके से करवा चुका हूं। और बिल्कुल सभी के लिए द्वार खुले हैं, ऐसा नहीं है कि जो पैसे देगा वो ही पढ़ेगा, जो नहीं देगा वो नहीं पढ़ेगा। शिक्षा के लिए कोई भी वंचित नहीं रहना चाहिए, यही मुहिम है। और इसमें ये सारी चीज मैं करवा चुका हूं, बेहतर तरीके से देख लेना, ठीक है। इसके बाद में सामाजिक एवं धार्मिक पुनर्जागरण। अच्छा, पुनर्जागरण में भी सारा नहीं है, तीन व्यक्ति दे रखे हैं, राजा राममोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती और स्वामी विवेकानंद। इन तीनों को ही पढ़ना है और इन तीनों में से ही प्रश्न पूछेंगे। पुनर्जागरण में से पूछा तो बाकी नहीं पूछा जाएगा। फिर आता है राष्ट्रीय आंदोलन। अब राष्ट्रीय आंदोलन के विशेष संदर्भ में क्या पढ़ना है? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, मौलाना आजाद और बी आर अंबेडकर।
यदि राष्ट्रीय आंदोलन पढ़ने जाओ तो एक महीना ही कम पड़ जाएगा आपको पढ़ने में, लेकिन इसमें जो है स्पेशल दे रखे हैं। वैसे राष्ट्रीय आंदोलन महात्मा गांधी जी के इर्द गिर्द ही चला है। महात्मा गांधी जी को पढ़ते हैं तो मोस्ट ऑफ राष्ट्रीय आंदोलन पूरा हो जाता है कवर ये, लेकिन यहाँ पे स्पेशल ये ये दे रखे हैं, इन इनके संदर्भ में ही पढ़ना है, ठीक है। राजस्थान की प्राचीन संस्कृति एवं सभ्यता के अंदर ये जो सिलेबस अब जो आ रहा है, ये सिलेबस आपके 2nd ग्रेड और 1st ग्रेड के फर्स्ट पेपर में बिल्कुल कॉमन है। यहां से लगाकर और यहां से ये एक फाइल मिसिंग है, ये मैं टेलीग्राम पे डलवा दूंगा, ये शायद कोई टेक्निकल इशू के कारण ये छोटी सी यहाँ पे रह गई, यहाँ दिख भी, दिख भी रही है, तो टेक्निकल इशू हो गया कुछ। ये मैं बीच में जो है ना 11 से लगाकर 17 नंबर पॉइंट तक मैं आपको डलवा दूंगा। ये पूरा का पूरा 2nd ग्रेड और 1st ग्रेड का सिलेबस है, सेम, दोनों का सेम है। तो आप उसकी तैयारी करो, इसकी कर रहे हो, दोनों में सेम क्लासेस है और सेम सिलेबस है। इसमें क्या है, संस्कृति में 4 पढ़नी है, कालीबंगा, आहड़, गणेश्वर और बैराट। गुर्जर प्रतिहार पढ़ने, अजमेर के चौहान, दिल्ली सल्तनत के साथ संबंध, इसमें भी 3, मेवाड़, रणथंभौर और जालोर। देखो सिलेबस बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा हुआ होना चाहिए और मैं ये बिल्कुल आपको टेलीग्राम पे उपलब्ध भी करवा दूंगा। गौरव ज्ञान धारा के नाम से ही टेलीग्राम है, इसी नाम से स्पेलिंग सही लगाना, वहां उपलब्ध करवा दूंगा। आप हिंदी हिंदी के जो पेज है जो भी, वो आपको निकलवा देने, प्रिंट करके आपके टेबल पे होना चाहिए, आप जहां पढ़ते हो वहां होना चाहिए। सिलेबस आपको याद होना चाहिए, तभी आप एग्जाम पे पकड़ कर पाओगे। तो सिलेबस अच्छे से याद होना चाहिए। ये जो बीच के 7 टॉपिक है ना, ये 11 से 17 तक, ये भी मैं इसमें वापस सही करवा के आपको सही पीडीएफ वहां पे दे दूंगा, ठीक है। ये कला संस्कृति वाले ही है, इसमें चित्रकला, मेले एवं त्योहार, प्रथाएं, वस्त्र आभूषण, लोक संगीत एवं नृत्य, राजस्थानी भाषा एवं साहित्य, बीच में ये जो है लोक देवता वगैरह ये वाले टॉपिक है यहाँ पे, तो वो भी मैं आप लोगों को उपलब्ध करवा दूंगा। यदि आप देखना चाहो तो ये अपन थोड़े से इसमें इंग्लिश वाले सिलेबस में देख लेते हैं कि यहाँ कौन कौन से रह गए। यहाँ पे पीछे जो रह गए हैं वो ये है, ये देखो यहाँ तक मुगलों के साथ राजस्थान का संबंध ये वाले हैं। एक तो राणा सांगा जो कल की क्लास में पढ़ाया था, और आज की क्लास में आपको राय सिंह और राज सिंह ये भी पढ़ा दिया है, फिर मान सिंह और चंद्रसेन, यहां तक अपन पढ़ चुके हैं। यानी कि हिस्ट्री का बहुत कम पार्ट अब बचा है और बहुत अच्छे तरीके से अपन कर लेंगे, ठीक है। और फिर बाद में जो है history of freedom struggle of Rajasthan ये है, तो राजस्थान के अंदर राजनीतिक जन जागरूकता और प्रजामंडल मूवमेंट वगैरह ये वाले हैं, ये प्रजामंडल मूवमेंट आ गया और एकीकरण आ गया, ठीक है, जनजाति और किसान आंदोलन आ गया, ये वाला है, ठीक है, एकीकरण आ गया। सोसाइटी एंड रिलीजन्स के अंदर लोक देवता एंड देवियां, संत, राजस्थान के संत महात्मा है, मंदिर, महल, स्मारक, पेंटिंग, चित्रकला और ये सारी चीजें, ठीक है ना, यानी कि इतिहास, कला, संस्कृति। अब इनमें से प्रश्न कितने पूछे जाते हैं, इसमें से लगभग लगभग अनुमानित पंद्रह प्रश्न पूछे जाते हैं। अभी मैं आपको वीडियो के लास्ट के अंदर सारे ही बताऊंगा कि पिछले एग्जाम में इनमें से इतने प्रश्न पूछे गए, ताकि आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से अनुमान आ जाए कि हाँ हमें यहाँ पे ज्यादा जोर देना है। सबसे पहली बात कि जीके पढ़ रहे हो तो जीके के अंदर आपको इतिहास, कला, संस्कृति वाले पार्ट पे सबसे ज्यादा जोर देना है, क्योंकि पंद्रह प्रश्न लगभग पूछे जाते हैं और यहाँ पे आपको पकड़ करनी है। ये बहुत अच्छा पीक टाइम है जब आप यहाँ पे पकड़ कर सको। अच्छा, अब बात करते हैं कि सर ये तैयार कहां से होंगे, तो ये तैयार यदि आपको ऑथेंटिक, बिल्कुल ऑथेंटिक सोर्सेज से करने हैं तो आपके पास में अभी समय भी है, आप एनसीईआरटी से कर सकते हो और राजस्थान से संबंधित जो है वो आरबीएसई की पुस्तकों से कर सकते हो। राजस्थान अध्ययन प्रश्न वहां से बनते हैं निश्चित रूप से, ठीक है। और इनकी यदि प्रैक्टिस भी करना चाहो तो GGD पर लागत मूल्य के अंदर टेस्ट सीरीज भी दे रखी है, जिसको जरूरत महसूस हो तो वो कर सकता है। यदि अपन बात करें ऑथेंटिक पुस्तकों के अंदर तो राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की पुस्तकों से आप पढ़ सकते हो। वो हिंदी ग्रंथ अकादमी की पुस्तकें बहुत ऑथेंटिक भी मानी जाती है और आप उसके प्रूफ भी लगा सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अपनी भी वन लाइनर इसके अंदर आई थी और आएगी भी, अपडेट होकर भी आएगी। यदि किसी को अभी महसूस हो, जरूरत महसूस होती है तो वो आसपास पता कर लें कि किसी दुकानदार के पास पड़ी है तो आप उसको पढ़ सकते हो, क्योंकि मुझे अपडेट करके देने में समय लगेगा। जब मेरे पास में अभी यहाँ पर टेबल पर उपलब्ध नहीं है, नहीं तो मैं आपको फोटो भी बता देता, मैंने स्लाइड में लिया नहीं। <coughs> बाकी उस वन लाइनर को पढ़ के विद्यार्थियों ने बहुत शानदार रिवीजन किया, बहुत अच्छे से, और सिलेक्शन के स्क्रीनशॉट मैं आपको टेलीग्राम पर डाल चुका था कि पॉलिटिकल से कितने सिलेक्शन हुए, ज्योग्राफी से सिलेक्शन हुए, सारे ही मैंने उपलब्ध करवा दिए। कहने को तो लोगों ने कहा था कि ये फ्री की क्लासों से सिलेक्शन नहीं होते। एक थ्योरी सी बनी हुई है राजस्थान में कि जो जितना महंगा कोर्स होगा, जो जितने ज्यादा पैसे लेगा वो उतना अच्छा पढ़ाएगा। नहीं, पढ़ाना यहां से होता है, जिसके अंदर जितनी अच्छी भावना होगी वो उतना अच्छा पढ़ाएगा। अच्छा, आपके मन में यदि ये हो तो आप सोच कर देख लेना, बड़े से बड़ा नाम सोच कर देख लेना जो आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी सलाहें देंगे, लेकिन क्या उन्होंने ये कहा कभी कि मेरे सारे के सारे कोर्स मैं यूट्यूब पर करवाऊंगा, मेरा कोई पेड कोर्स नहीं है, मेरी कोई पेड क्लासेस नहीं है। सभी अच्छी सलाहें सब देते हैं, मैं भी देता हूं, लेकिन उसको वापस विद्यार्थियों के हित में करना क्या है, क्योंकि इसके लिए एफर्ट लगते हैं। ये हवन है और इस हवन को करते हुए हाथ जलते हैं और हाथ जलने के सबसे ज्यादा चांसेस फ्री क्लासेस में रहता है। यदि पैसे ले लेना तो सबकी कैटेगरी में हम भी शामिल आ जाए और उसके बाद में हमें कोई क्षति नहीं पहुंचा सकता, हम भी उनके बराबर ही हो जाते हैं। लेकिन मैंने एक अलग सोच के साथ में शुरुआत की थी तो अलग सोच के साथ में ही चलूंगा, तो मैं अपने लिए ये फिक्स है। अच्छा, रही बात किताबों की, तो किताबें आप वैसे भी लेते हो, यदि आपके लिए फायदेमंद है तभी तो आपने इसको ली, और इसको लेने के बाद इसको लेने के बाद में एफर्ट ये है कि इसने आपके कम से कम तीन से चार महीने बचाए और बहुत बेहतरीन तरीके से 90 परसेंट सवालों को कवर कर लिया और बिल्कुल कम पेज के अंदर, बिल्कुल कम कंटेंट के अंदर। तभी तो इतना विश्वास GGD वन लाइनर पे विद्यार्थियों का है। तो इसको अपडेट करके दे दिया जाएगा, बाद में आपको बता दिया जाएगा अच्छे तरीके से। फिर बात करते हैं मेंटल एबिलिटी और स्टेटिक्स की। तो यहाँ पे मानसिक अभियोग्यता वाला ये पार्ट है। अब इसके अंदर पिछली बार तो मैंने सारे सब्जेक्ट की क्लासेस मैं नहीं दे पाया था, इस बार फैकल्टीज बहुत बढ़िया तरीके से अरेंज कर रखी है, जैसे जैसे इनका नंबर आएगा, क्योंकि अभी जैसे विज्ञान की क्लासेस चल रही है और जीके की चल रही है। अब ये मेंटल एबिलिटी और ये भी आपको बहुत बेहतरीन तरीके से यहाँ पे करवा दिया जाएगा। जो विद्यार्थी के हमें कोर्स नहीं ले सकते, हम कोचिंग नहीं कर सकते, उनके लिए ये बेहतर तरीके से उभर के सामने आएगा और निश्चित रूप से मैं कह सकता हूं कि हम सिलेक्शन देंगे और पेड कोर्सेज से ज्यादा देने के कोशिश करेंगे। तो इसके अंदर देखो सादृश्यता, श्रृंखला परीक्षण वगैरह, देखो मानसिक अभियोग्यता मेरी इतनी अच्छी नहीं है, तो आप यहाँ पे हिंदी के अंदर आपको सिलेबस मैंने अवेलेबल करवा दिया है। अब जब मेंटल एबिलिटी की क्लासेस अपने यहाँ से शुरू होगी तब वो पहले इसका एनालिसिस करके और आपको फिर शुरुआत कर देंगे पढ़ानी, ठीक है। तो वहां पे ये हिंदी के अंदर जिनको सिलेबस की आवश्यकता थी उनके लिए ये यहां से आप देख सकते हो, ठीक है। चलिए इसके बाद में अपन देखें मैथमेटिक्स वगैरह, ये आ गया मेंसुरेशन पीछे इसके गणित के, अच्छा वो मेंटल एबिलिटी था और गणित और इसके अंदर मैथमेटिक्स और मेंसुरेशन के अंदर देखो संख्या पद्धति है, बहुपद, दो चर वाले रेखीय समीकरण, क्षेत्रमिति, सांख्यिकी, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप आ गए। ये आ गया गणित का सिलेबस और ये विज्ञान का, और विज्ञान का तो अभी रनिंग में चल ही रहा है। विज्ञान में रसायन विज्ञान के अंदर परमाणु, अणु, रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण है। भौतिक विज्ञान में बल एवं गति के नियम, कार्य एवं ऊर्जा। जीव विज्ञान के अंदर उत्तक नियंत्रण, समन्वय, अनुवांशिकी एवं जैव विकास, पर्यावरण एवं जैव विविधता में प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, पर्यावरण सुरक्षा एवं जैव विविधता के सतत विकास। तो ये पूरा का पूरा आप लोगों को हिंदी में सिलेबस मिल रहा है और इसके अनुसार आपको अच्छा इनमें से जो है विज्ञान में से कितने प्रश्न बने और गणित में से कितने बने, गणित में से लगभग दस बने हैं, वो भी मैं अभी लास्ट में आपको बताऊंगा कि कहां से कितने बन रहे हैं, ठीक है। बात करें सामान्य हिंदी की, तो सामान्य हिंदी के अंदर नॉर्मल सी व्याकरण पूछी गई है। इसमें क्या है, संधि और संधि विच्छेद यानी संधि वाला टॉपिक है, उपसर्ग प्रत्यय, अनेकार्थक शब्द, विलोम शब्द, श्रुति सम भिन्नात्मक शब्द है, शब्द शुद्धि है, वाक्य शुद्धि और अंग्रेजी के पारिभाषिक शब्द। ज्यादा बहुत ज्यादा नहीं दे रखा है इसके अंदर, ठीक है ना, लिमिटेड चीजें हैं। और हिंदी की बिल्कुल बेहतरीन क्लासेस आप लोगों को GGD के प्लेटफॉर्म से ही नरेंद्र दान जी करवा रहे हैं। नरेंद्र दान जी खुद के चैनल पे भी करवाते हैं, यहां से भी इस बार करवा रहे हैं। यदि किताब की बात करें तो 9 से 12 नवीन हिंदी व्याकरण की किताब इसके लिए बहुत ही बेहतरीन, मैं कहूं इससे बेहतर शानदार किताब है ये, ठीक है ना। और आप लोगों को करना क्या है हिंदी के अंदर, हिंदी के अंदर आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा उदाहरण देखने हैं और उन उदाहरणों से संबंधित फिर प्रश्न देखने हैं।
कि प्रश्न कैसे बनते हैं। पुराने प्रश्न पत्रों का विश्लेषण तो करना ही है। हिंदी में ठीक है, नियम आप पढ़ोगे तो ये नवीन हिंदी के व्याकरण के अंदर बहुत शानदार नियम दे रखे। फिर आप यहाँ से ग्रामर की क्लासेस लगा लेना, आपको बिल्कुल बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी। तो बस क्लासेस में फायदा ये होता है कि बुक्स में खुद को पढ़ना होता है, कुछ चीजें समझ में नहीं आती। क्लासेस में क्या होता है कि सब्जेक्ट के एक्सपर्ट होते हैं, वो आपको बहुत अच्छी तरीके से समझा देते हैं। तो ये इसलिए क्लासेस की आवश्यकता महसूस होती है। तो फिर उसको यहाँ से कर लेना आप, ये बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएगी। ठीक है, हिंदी व्याकरण के अंदर मैं ये कहूँगा मैं कि नियम आप समझ चुके हो, चाहे किसी का नियम नहीं भी समझ में आया ना, कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो सीधे उदाहरण से सही हो जाते हैं। तो इसमें उदाहरण ज्यादा से ज्यादा देखकर जाओ, हो सकता है आपको वही उदाहरण एग्जाम हॉल में देखने को मिले। यही थ्योरी आपको अंग्रेजी व्याकरण के अंदर भी, अंग्रेजी ग्रामर के अंदर भी शामिल करनी है। और आप लोगों को बहुत जल्द GGD के इसी प्लेटफॉर्म में हो सकता है कि मई माह में ही अंग्रेजी के ये चैप्टर पढ़ाने शुरू कर दिए जाए, अंग्रेजी के बेहतर फैकल्टी के, और वो भी सेवाभावी फैकल्टी में परिचय करवाऊँगा उनको जब अपनी अंग्रेजी की पहली क्लास होगी तब, तो ये बेहतर तरीके से आपको यहाँ से पूरे करवा दिए जाएँगे और वो गाइड भी कर देंगे आपको कि इसके लिए कौन सी बेस्ट बुक्स है, कौन से बेस्ट टीचर है वो। बाकी ये आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से यहाँ से करवा दिए जाएँगे। ठीक है, तो इंग्लिश जो है इसको तो देखो ट्रांसलेट करने का काम ही नहीं है, ये तो ऑलरेडी इंग्लिश में ही आपको ध्यान होना चाहिए। ठीक है, इसको ट्रांसलेट करेंगे तो फिर अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। ठीक है ना, चलिए बात करें करंट अफेयर्स यानी कि समसामयिकी। समसामयिकी का एक बहुत बड़ा रोल रहता है फर्स्ट ग्रेड इसके अंदर, और समसामयिकी के अंदर इस बार मैं ही आप लोगों को ये चीजें सारी करवाने वाला हूं। थोड़ा सा करंट के अंदर इसमें जो है जनगणना वगैरह पे ज्यादा जोर दिया जाता है। Census of India and Rajasthan, देखो करंट के अंदर ही इसको शामिल कर दिया गया है। Current programme of development in India with special reference of Rajasthan, schemes of women empowerment, ये चीजें जो है एक बेहतर तरीके से पढ़ना है। मैं आपको इतना विश्वास दिला सकता हूं कि नोट्स मेकिंग पैटर्न पर ही आपको इतना बेहतर करवाने की कोशिश की जाएगी कि शायद ही इसमें से कोई प्रश्न आपका वहां पे गलत हो। देखो कोशिश कर सकते हैं अपन, डंके की चोट पे अच्छा सिलेक्शन होने वाला ये विद्यार्थी जो होता है उसका सिलेक्शन भी खुद की मेहनत पे होता है। ठीक है ना, मैं तो ये कहूं यदि वो कहता भी है कि ये तो सर की मेहनत से हुआ, नहीं, मेहनत तो हम तो सभी विद्यार्थियों के लिए करते हैं, लेकिन सभी का सिलेक्शन होता तो नहीं, खुद का डेडिकेशन होता है, खुद की मेहनत होती है, उस पर होता है। हाँ ठीक है कि शिक्षक की भूमिका जो है एक मार्गदर्शक की है, हो सकता है कभी मैं मार्गदर्शन अच्छा कर लूं, कभी कोई मेरे विद्वान साथी मार्गदर्शन अच्छा कर ले, तो ये तो स्टूडेंट के ऊपर है कि उनके हिसाब से कौन सा मार्गदर्शक सही है। तो ये अलग-अलग चीजें हैं।
बात करें जनरल साइंस का, मैं बता चुका, पॉलिटी और राजस्थान भूगोल की बात करते हैं, ठीक है। इसके अंदर आपको जो पढ़नी है वो राजस्थान का भूगोल पढ़ना है, भारत का भूगोल नहीं है। राजस्थान के भूगोल में बात करें तो फिर बात आती है नए जिलों की, कि नए जिलों का गठन, नए जिलों का गठन घोषणा जरूर हुई है, न तो अधिसूचना जारी हुई न डेटा आए हैं, और डेटा को आने में भी छह से आठ महीने लग जाएंगे। मुझे नहीं लगता कि आने वाली वैकेंसी में नए डेटा के आधार पर हो, अभी जो डेटा चल रहे हैं उन्हीं डेटा को आपको पढ़ना है, क्योंकि नए डेटा में बहुत सारी उठापटक होती है। अभी तो कई जगह जिला बनाओ की मांग चल रही है और कई जगह फिर कोर्ट कचहरी के केस वगैरह चलेंगे, किसी का एरिया किसी जिले में चला गया, किसी में क्या हो गया, ये सारी। तो ये चीजें जब बदलाव, भूगोल में बदलाव होता है ना, वो ऐसे ही सिर्फ कहने से नहीं हो जाता, उसके पीछे बहुत सारी एफर्ट लगते हैं, बहुत सारे, ठीक है ना। तो अभी आपको इन्हीं डेटाज पे पढ़ना है। तो यहाँ पे राजस्थान का परिचय हो गया, फिर अपवाह तंत्र यानी कि नदियां और झीलें पढ़नी है, जलवायु, जनसांख्यिकी की विशेषता यानी कि जनगणना, और राजस्थान में कृषि, पशुधन, खनिज संसाधन, ऊर्जा संसाधन, पर्यटन, परिवहन और उद्योग और व्यापार। ये सारे चैप्टर मैं अपने इस चैनल पे करवा चुका हूं और इनको वापस भी करवाऊंगा, क्योंकि वो उस टाइम करवाए थे, वापस करवाऊंगा बहुत अच्छे तरीके से। तो आप लोग जो है बने रहे तो बेहतर तरीके से आपकी तैयारी होती रहेगी। बात करें भारतीय राज व्यवस्था की, राज व्यवस्था में संविधान की प्रमुख विशेषताएं पढ़नी है। फिर संघ की कार्यपालिका आ गई यानी कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद। बेहतर तरीके से आप इसको कर सकते हो और ये यहाँ पे मार्क्स बहुत अच्छे मिल जाते हैं। अच्छा, पॉलिटी इस बार जो है तबीयत की पूछी गई थी 1stgrade के अंदर भी, 2ndग्रेड के अंदर भी, तो थोड़ा सा पॉलिटी में जो है गहराई में जाकर पढ़ना पड़ेगा और अभ्यास की बहुत जरूरत पड़ेगी। संघ की विधायिका यानी संसद, लोक अध्यक्ष और उसके कार्य, न्यायपालिका जिसमें आपके उच्चतम न्यायालय आ गया, भारत में चुनाव, राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां और राष्ट्रीय स्तर के आयोग, इसमें से बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये भारतीय राज व्यवस्था से संबंधित आपको फर्स्ट पेपर के अंदर बहुत बेहतर तरीके से तैयार करना पड़ेगा। ये ज्योग्राफी राजस्थान की बता चुका मैं। अब बात करते हैं शैक्षिक प्रबंधन की। शैक्षिक प्रबंधन मैं ही पढ़ाने वाला हूं इस बार आपको, और कोशिश यही की जाएगी कि इसमें से प्रश्न आपके गलत नहीं हो। जब रीट ग्रेड थर्ड का एग्जाम था तब भी शैक्षिक प्रबंधन मैंने ही पढ़ाया था यहाँ पे, और सारे के सारे विद्यार्थी बहुत बेहतर तरीके से उसमें करके आए। अभी जहां तक उम्मीद है सिलेक्शन की एक झड़ी लगने वाली है जब रीट का रिजल्ट आएगा, क्योंकि उसमें मेहनत ही इतनी की है तो इतना कॉन्फिडेंस तो है कि सिलेक्शन होंगे और डंके की चोट पर होंगे। ठीक है, चलिए शैक्षणिक प्रबंधन के अंदर शैक्षिक प्रबंधन में प्रशासन, शिक्षा में समग्र गुणवत्ता प्रबंधन, पर्यवेक्षण एवं निरीक्षण, संस्थागत नियोजन, शैक्षिक प्रबंधन में नेतृत्व शैली। फिर दूसरे यूनिट के अंदर आ जाता है राजस्थान में प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा संबंधित संस्थाएं आ गई। फिर इसके अलावा आपके एस I Q ही आ गया, और एस I Q के अलावा फिर अन्य संचालित जो कार्यक्रम है, ठीक है, जैसे राइज है, आपके और भी जैसे कार्यक्रम इसके अंदर दे रखे हैं। शिक्षा में नवाचार, नवाचार जो कर रखे हैं, जैसे कि आपके शनिवार ये नो बैग डे है, इससे संबंधित मतलब जितने भी नवाचार हैं, ठीक है, वो सारे के सारे आर के एस एम बी के हैं। राजस्थान की शिक्षा में बढ़ते कदम, ये भी नवाचार के अंदर है, तो नवाचार सारे के सारे आएंगे। इसके अलावा आरटीई एक्ट आएगा, सिर्फ पढ़ाना नहीं याद करवाना अपना काम है और इसको याद करवाया भी था, ठीक है। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। अब बात करते हैं साथियों कि अनुमानित प्रश्न संख्या कितनी है। उससे पहले आपको बता दूं कि इतनी देर से मैं कह भी रहा हूं और सिलेबस एनालिसिस के साथ में यह भी बताया है कि आप लोगों को बिल्कुल ही फ्री बैच दे रखा है। उसमें करना क्या है आपको कि ये आपका अपना चैनल गौरव ज्ञान धारा सर्च करना है, जिस पर आप लोग पाएंगे कि 360 के यानी 3,60,000 से अधिक विद्यार्थियों का विश्वास है। और ये तो एक आंकड़ा यहां दिखता है, ठीक है, लेकिन कई सारे वीडियोस ऐसे हैं जो 7 लाख, 8 लाख, 9 लाख विद्यार्थी देख चुके हैं और फायदा उठाया है। अब क्या है कि किसी को सब्सक्राइब करने में थोड़ा सा लगता है कि क्या पता सर के खाते में हमारे खाते के पैसे चले जाए। नहीं, आपके खाते के पैसे हमारे खाते में तब आएगा जब हम कोई पेड कोर्स देंगे, ठीक है, बाकी यहाँ पे आने वाले नहीं है। तो यहाँ पे क्या है, 990 वीडियो डल चुके हैं। अच्छा, आज ही पता चला, यानी कि 10 वीडियो के बाद में 1000 वीडियो अपने हो जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद आपको इस प्लेलिस्ट के अंदर आ जाना है। चाहे कोई भी विषय की आप तैयारी कर रहे हो ना, प्लेलिस्ट के अनुसार देखें हमेशा, तो आपको पर्टिकुलर क्लास मिलेगी। प्लेलिस्ट में आ जाना है। और अच्छा, ये तो <laughs> लाइक वीडियो वाला ये आपको नहीं दिखेगा, ठीक है, ये मेरे लाइक किए हुए हैं, तो ये मेरा ही वीडियो है लाइक किया हुआ, यानी कि नार्सिसिज्म का कितना प्रभाव है, देखो मेरा खुद का वीडियो लाइक किया हुआ है। और इसके अंदर तो ये तो नहीं दिखेगा आपको, ये दिखेंगे, ठीक है। इसमें देखो हिंदी व्याकरण, सभी एग्जाम को ध्यान में रखकर हिंदी व्याकरण करवाई जा रही है, रेगुलर क्लासेस चालू है। लेकिन आप लोगों को जो स्कूल व्याख्याता की तैयारी कर रहे हैं, अभी सिलेबस में जो टॉपिक बताए हैं वो टॉपिक यहां से देख लेने हैं। प्रश्न इनमें से बाहर जाना नहीं है क्योंकि पूरा पूरा एफर्ट दिया गया है। देखो ऑनलाइन पढ़ाना अपने लिए भी चुनौती है, क्योंकि हमें भी जवाब देना पड़ता है कि सवाल बने कि नहीं बने, तो यहाँ पे कमी तो कुछ भी नहीं रखी जाएगी, बस आप लोगों का विश्वास होना चाहिए। इसके अलावा हिंदी व्याकरण की यहाँ से क्लासेस आपको मिल जाएगी। अच्छा, ये आरबीएससी का सीरीज चला रखी है अपने सप्ताह में 3 दिन, आरबीसी की नोट्स मेकिंग पैटर्न पे और याद करवाने के तरीके से देते हैं, ये वाली है। स्कूल व्याख्याता के लिए ये प्लेलिस्ट है, इसमें इस प्लेलिस्ट के अंदर आपको जीके के वीडियो मिलेंगे, जो मेरी क्लासेस है वो वीडियो मिलेंगे। अभी तक 28 डाल चुके हैं अपन, ठीक है, ठीक है ना, 28 क्लासेस इसके अंदर आपको दी जा चुकी है और बाकी भी लगातार दी जाएगी।
और साइंस वाली के अंदर भी 27 वीडियो है जो मिश्रा जी पढ़ा रहे हैं और बेहतरीन तरीके से नोट्स मेकिंग पैटर्न पे। तो यहाँ से आप लोगों को नोट्स बनाने शुरू कर लेने हैं। अच्छा, बुक्स और वन लाइनर और कब आएगी, वो जब भी आएगी आपको सूचना दे दी जाएगी, लेकिन तब तक कंटिन्यूटी रखें, जितनी कंटिन्यूटी रखोगे उतना अच्छा है, ठीक है। वन लाइनर बहुत जल्दी अपडेट दे, दे करके देने की कोशिश करेंगे, लेकिन फिर भी समय लगता है साथियों, कोई भी किताब ऐसे ही नहीं आ सकती, उसमें बहुत सारे एफर्ट लगते हैं, उसके बाद में आती है। तो देंगे जरूर, लेकिन समय लगेगा। तब तक आप यहां से तैयारी स्टार्ट कर दें, ये क्लासेस भी अपने आप में पूर्णता लिए हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा आप देखो इतनी भागवत वाची है तो थोड़ा बहुत हमारा फायदा भी देखें और विद्यार्थियों का फायदा भी देखें। फायदा यह है विद्यार्थियों का कि मात्र नाम मात्र के शुल्क के अंदर अभ्यास सीरीज भी मिल रही है। इन्हें कहते हैं टॉपिक वाइज, यानी वास्तविक टॉपिक वाइज है ये। यानी एक चैप्टर उठाया आपने पढ़ा, मान लीजिए राजस्थान की स्थिति विस्तार पढ़ लिया, अब उसमें मान लीजिए 100 या 150 प्रश्न भी बन रहे हैं तो वो सारे के सारे अभ्यास आपको इन टेस्ट सीरीज के अंदर करने को मिलता है। तो इसमें अपन ने जीके की हिस्ट्री की दे रखी है, जो सबसे बड़ा पार्ट जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं, ये पैंतीस पैंसठ जीएसटी इसके अंदर जुड़ेगा, ठीक है ना, जीएसटी इंक्लूड इंक्लूड नहीं है, वो एक्सक्लूसिव है, ठीक है, एक्सक्लूड है वो। राज, राज व्यवस्था दे रखी है और भूगोल, इन दोनों को साथ में मिलाकर दे दिया है, यानी भारतीय राज व्यवस्था और भूगोल, ये भी साठ रुपए के शुल्क में, और शैक्षिक प्रबंधन दे रखा है। अब रही बात की हिंदी, इंग्लिश और गणित वगैरह इनकी, तो ये अलग से टॉपिक वाइज तो हम नहीं देंगे और उसमें आप लोगों को इतना अलग अलग देकर वो ये भी नहीं है, वो देंगे नहीं, लेकिन ओवरऑल टेस्ट जब बनाएंगे व्याख्यात्मक, वो उसके अंदर आपको सारे के सारे इस बार ओवरऑल बेहतरीन तरीके से बनाकर उसमें सारे सब्जेक्ट और कवर करवा दिए जाएंगे। तो ये मैक्सिमम नंबर वाले जो हैं इनको ज्वाइन करके आप अभ्यास कर सकते हैं। अच्छा, किसी को लगे कि इस पे अभ्यास करने से हमारा फायदा नहीं और सर अंबानी बन जाएंगे, तो कृपया हाथ जोड़कर निवेदन है आप इसे ज्वाइन न करें, क्योंकि ये यहाँ पे है ना सिर्फ भलाई मात्र है। ये फीस लेनी भी इसलिए जरूरी है कि थोड़े से पैसे आपके लगेंगे तो आप भी सीरियस रहोगे और हम भी सीरियस रहेंगे कि हमने साठ रुपए बच्चे से लिए हैं तो हमें इसके अंदर कोई कोताही नहीं बरतनी है, पूरी तरीके से इसको मेंटेन करके चलना है। यदि फ्री दे देंगे तो हम खुद ही परवाह नहीं करेंगे इसको कि क्या है, फ्री तो है, बार बार के क्या लगा रखा है, आप कोई शिकायत भी करो अरे क्या है फ्री तो दे रखा है, अरे क्या है, वो वाली फीलिंग आ जाती है। तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा ये जो है ये लागत है, ये लागत इसलिए भी जरूरी है क्योंकि टीम जो एक काम करती है ना उनको, अच्छा चलिए मैं आपको फ्री क्लासेस दे रहा हूं, मुझे यूट्यूब रेवेन्यू दे देता है, लेकिन जो टीम काम करती है उन्हें हमारा जो मंथली खर्च है वो लाखों में जाता है, तो वो कम से कम उस खर्च को हम निकालेंगे तभी तो हम सेवाओं को नियमित रूप से जारी रख पाएंगे। ऐसा नहीं है कि हम इसके इससे जो है अंबानी बन जाएंगे, अंबानी बनने के लिए हमें कोर्स लॉन्च करने पड़ेंगे, पेड कोर्स।
यहाँ पे आप इक्यावन साठ पैंसठ देके हमें अंबानी नहीं बना सकते। जब हम दो हजार तीन हजार रुपए लेने शुरू करेंगे कोर्सेज के, वहां से जो है हम बिल्कुल रूप, निश्चित रूप से पता है, फिर विश्वास हो जाएगा कि हाँ अब अंबानी को टक्कर दे सकते हैं, ठीक है। चलिए तो अब आते हैं अपन इस पे कि मार्क्स कितने आप लोगों के कौन से सब्जेक्ट से कितने आने हैं, ठीक है। अब अनुमानित मार्क्स, ये क्या है अनुमानित, ये ऐसे टप्पा ठोका हुआ नहीं है, ये पिछले जो एग्जाम SCHOOL LECTURER के हुए हैं, ग्रेड फर्स्ट के एग्जाम जो हुए हैं अभी 2022 वाली वैकेंसी के, उसमें कौन से में से कितने पूछे गए उनके आधार में। अच्छा, किसी में एक दो प्लस माइनस हो सकता है, तो ये अनुमानित है लगभग, ठीक है ना, प्लस माइनस हो सकता है वो नहीं, लेकिन लगभग यही प्रश्न पूछे गए। अब इसमें देखो, इसमें इतिहास वाला जो पार्ट है उसके पंद्रह प्रश्न आए हैं, यानी कि राजस्थान का भी मिला दो, भारत का भी मिला दो। इतिहास कला संस्कृति वाली पार्ट में से पंद्रह प्रश्न आए हैं जो सबसे ज्यादा है, यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कौन सा है ये, और इसको मैंने क्लासेस के माध्यम से लगभग पैंसठ परसेंट करा दिया, साठ पैंसठ परसेंट कंप्लीट करवा दिया है, क्योंकि इंडियन हिस्ट्री तो पूरी हो चुकी है, अब तो राजस्थान चल रहा है, ठीक है ना। तो ये आप लोगों के बिल्कुल ही हो चुका है। गणित बहुत जल्द क्लासेस शुरू कर देंगे, ये दस नंबर का है, ठीक है ना। अंग्रेजी के अंदर दस नंबर नहीं, ये प्रश्नों की संख्या है, ठीक है ना, ये प्रश्न संख्या है, ये भी प्रश्न संख्या है। अंग्रेजी के पांच प्रश्न लगभग पूछे गए, ग्रामर से संबंधित ही है। हिंदी के भी पांच प्रश्न पूछे गए, ये ये फोकट के नंबर है, फोकट के यानी यहाँ पे आप थोड़े थोड़े उदाहरण, एक एक घंटा रोज भी उदाहरण पढ़ लोगे ना, निश्चित रूप से आप इसमें नंबर लेकर आ जाओगे। उपसर्ग प्रत्यय तो आप खुद तोड़कर बना सकते हो वहां पे। विज्ञान के अंदर पांच अंकों की है, ठीक है, लेकिन फिर भी पढ़ना तो पड़ेगा, और क्लासेस आपको दे रखी है, वहां से पढ़ना शुरू कर देना, ठीक है ना, प्रश्न बाहर जाने की संभावना न के बराबर है। राज्य व्यवस्था पांच प्रश्न है राज्य व्यवस्था के, भारतीय राज्य व्यवस्था ये मैं ही करवाऊंगा आपको। भूगोल राजस्थान का है, ठीक है, इसमें से दस प्रश्न आएंगे, और भूगोल की क्लासेस यदि देखना चाहो तो देख सकते हो, पुरानी करवा रखी है, दो दो बार करवाई है, एक बार और करवा देंगे अपन। अच्छा, अपने ऐसा नहीं है कि अपन सीधे वस्तुनिष्ठ पे चलते हैं, मैं करवाता हूं थ्योरेटिकल, थ्योरी के साथ में समझेंगे। वस्तुनिष्ठ के लिए हमने टेस्ट सीरीज दे रखी है, वहां से जाकर आप अभ्यास कर सकते हैं, ठीक है ना। शैक्षिक प्रबंधन ये भी देखो दस प्रश्न है, और समसामयिकी करंट वाला जो है वो भी दस प्रश्न है। अब यानी कि आपको विशेष जोर कहां कहां रखना है, विशेष जोर रखना है एक तो इंडियन हिस्ट्री और राजस्थान हिस्ट्री वाले पे, गणित के भी दस प्रश्न आएंगे, और एक यहां पे जोर रहेगा, ठीक है, यानी कि जीके के अंदर। अब अब कह दें यदि कि ये पेपर ही वैसे जीके का है, लेकिन जीके वाले पार्ट पे ही ज्यादा फोकस रखना है सबसे ज्यादा। अच्छा, ये नहीं है कि आप किसी को स्किप कर दें कि मेरे तो गणित गणित पल्ले ही नहीं पड़ती, स्किप कर दें, ऐसा नहीं करना है।
जितना आता है, जैसा आता है, वैसा नियमित और रेगुलर पढ़ो। आप पाँच में से मान लीजिए तीन भी सही करके आ जाते हो तो फ़ायदा ही है। यदि आप छोड़ ही दोगे, मान लीजिए पाँच की जगह सात पूछ लिए कभी तो तब दुख होता है। इसका कोई फिक्स क्राइटेरिया है नहीं कि इतने ही पूछे जाएँगे। इसलिए स्किप नहीं करना है, कोई भी पार्ट को छोड़ना नहीं है। अभी आपके पास में समय है, आप अभी से साथ में लेकर चलें और बेहतरीन तरीके से पढ़ते रहें, ठीक है। तो मेन क्या है, जीके वाला पार्ट इसलिए कह रहा हूं क्योंकि देखो इतिहास, यहां से फिर आ गया भूगोल, और फिर ये करंट, करंट भी जीके के अंदर ही आ जाता है एक तरीके से। ये शैक्षिक प्रबंधन ये दस नंबर का रह गया यहाँ पे, और फिर जो है ये देखो यहाँ, यहाँ से लगाकर अंग्रेजी से लगाकर ये राज व्यवस्था, यहाँ तक आपके पांच पांच नंबर है, और राज व्यवस्था भी जीके के अंदर आ जाती है वैसे तो, यानी कि मेरे ऊपर ज़िम्मेदारी ज्यादा है दूसरी फैकल्टी के मुकाबले, इसीलिए तो लोड लेते हैं। लोड इसलिए लेते हैं क्योंकि बच्चे विश्वास करते हैं, और वे बच्चे जो बहुत कम ऐसे हैं जो वास्तव में पेड कोर्स ले सकते हैं और यहां से पढ़ रहे हैं, बहुत ज्यादा ऐसे हैं जो पेड कोर्स नहीं ले सकते और यहां से पढ़ रहे हैं, और निश्चित रूप से मैं उनका सिलेक्शन करवाऊंगा तो मुझे बहुत ज्यादा खुशी होगी, और मैं इसके लिए निरंतर प्रयासरत हूं और रहूंगा, ठीक है। चाहे दुनिया कहे कि अच्छा पढ़ाते हैं, नहीं पढ़ाते, या जैसा भी है, लेकिन मैं जानता हूं और मेरे विद्यार्थी जानते हैं मेरी भावनाएं कैसी है, और विद्यार्थी जानते हैं कि इन भावनाओं के पीछे उद्देश्य क्या है। तो निश्चित रूप से सिलेक्शन और एक मिठाई के डिब्बे के एवज में हम ये सब पढ़ा लेते हैं, ठीक है, कि हाँ मिठाई लेकर आएंगे, हमसे खुशियां बांटेंगे, बस यही है। तो बस साथियों इसके लिए यूं है कि ये हवन करते हाथ जलने वाली कंडीशन है, इस चीज को समझना कभी भी, ठीक है। क्लासेस लगानी शुरू कर लेना, और इसके अलावा जैसे सब्जेक्ट वाइज आप लोगों को गाइडेंस चाहिए तो सब्जेक्ट के जो SCHOOL LECTURER है जो बहुत अच्छी रैंक से सिलेक्ट हुए हैं उनसे यहाँ पे बुलाकर आप लोगों को बिल्कुल बुक लिस्ट वगैरह वो बताने के प्रयास मैं करता रहूंगा। बीच में आप लोगों को सारे सब्जेक्ट की गाइडेंस यहाँ से देने के प्रयास रहेंगे। तो ये सारी चीजें आप लोगों को बता दी। अच्छा, ये इसको मैं साझा कर दूंगा वापस कहाँ, अपने टेलीग्राम के अंदर, तो वहां से आप जे ये सिलेबस वाले जो हिंदी हिंदी में दे रखे हैं उनकी पीडीएफ प्रिंट जरूर करा देना उनकी, और उसके बाद में आप पिन करके आपके पास में रख लेना, क्योंकि ये हिंदी ट्रांसलेटेड सिलेबस बहुत कम मिलता है, और मिलता भी है ना तो किसी किताब के आगे या ऐसे मिलेगा तो उसके लिए आपको किताब खरीदनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए बहुत हो गई हंसी मजाक, और सारा जो है सिलेबस एनालिसिस आप लोगों को दे दिया है, और भी अपडेट या कुछ होगी तो बहुत जल्द बहुत जल्द वैकेंसी इसकी आने वाली है, तो कमर कस के तैयार रहे। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, अगली क्लास में, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।